आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। सब February का महीना स्टार्टिंग होगी, आज एक तारीख है और आज से ही हमारे गार्डन को गर्मियों के लिए तैयार कैसे करना है ये बताऊंगी। आप सभी का एक रिक्वेस्ट थी कि हमें February में किस तरह की cutting लगानी चाहिए वो हमें बताएं। देखिए February का महीना बहुत अच्छा होता है cutting लगाने के लिए, तो मैं आज ऐसे प्लांट लेके आई हूँ जो आप फ्री में लगाएंगे, समझ लीजिए cutting से कि कैसे लगते हैं वो भी मैं बताऊंगी। सबसे पहले स्टार्टिंग करते हैं मनोकामनी। मनोकामनी में बहुत अच्छी फ्लावरिंग भी होती है और ये पूरी साल फ्लावरिंग देता है, परमानेंट प्लांट है। कोशिश मैंने यही की कि परमानेंट प्लांट आपको दे जो हमेशा फ्लावरिंग दे, तो इसको भी आप cutting के थ्रू लगाइए, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने के साथ साथ बहुत अच्छी खुशबू भी देता है। तो बहुत प्यारे फ्लावर के लिए रेडी करिए। अब मैं जो लेके आई हूँ कनेर। कनेर की कई वैरायटी रहती है, जो पीली कनेर मैं आपको सारे कलर्स दिखाऊंगी, वाइट में भी आता है और येलो में भी आता है। ये बहुत ज़्यादा पूजा करने में यूज होते हैं और ये बहुत हार्डी प्लांट है। इनको भी आप cutting के थ्रू लगा सकते हैं और आपको हर जगह इनकी cutting मिल जाएगी, रोड के किनारे मिल जाएगी या आपके किसी रिलेटिव के यहाँ भी ये cutting मिल सकती है। तो February का महीना बहुत अच्छा होता है। आज जो मैं cutting दिखाने आई हूँ वो बहुत अच्छी फ्लावरिंग वाली है और बहुत प्यारे फूल खिलते हैं। इस cutting को भी आसानी से लगा सकते हैं, इसको रोड के किनारे भी आप ले सकते हैं और बहुत प्यारे प्यारे फूल भी आपको मिल जाएंगे। तो ज़रूर इस cutting को लगाइए और ईजिली सर्वाइव होने वाली है। अब डबल चांदनी है, डबल चांदनी का भी फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है, इसको भी आप cutting के थ्रू लगा सकते हैं। सिंगल चांदनी आती है, डबल चांदनी भी आती है और पिंक कलर की भी चांदनी बहुत प्यारी लगती है, तो इसको भी आप cutting के थ्रू लगा सकते हैं। इस महीने बहुत अच्छा सीज़न होता है। अब आते हैं एक और कनेर। ये कनेर डबल पैटर्न में भी आता है, सिंगल पैटर्न में भी आता है, तो इसको भी आप cutting के थ्रू लगा सकते हैं। कलर की वैरायटी आपको बहुत ज़्यादा मिलेगी और ये हर जगह आपको मिल जाते हैं। बहुत हार्डी प्लांट है और सालों साल आपको बहुत प्यारी फ्लावरिंग देता रहेगा। तो चलिए अब मैं जो cutting दिखा रही हूँ वो भी बहुत अच्छी है। नाइन ऑफ क्लॉक, नौ बजिया, इसकी कलर वैरायटी बहुत प्यारी प्यारी आने लगी है। इसकी अभी cutting स्टार्टिंग कर देंगे तो ये मई जून में इतने प्यारे फूल देगा कि आपके यहाँ कमी महसूस नहीं होगी फूलों की। अब मैं जो दिखाऊंगी आपको भी बहुत अच्छे हैं। मंडमेला, मंडमेला की बहुत अच्छी वैरायटी है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है, बेल में भी आता है और ये आता है उसमें ब्रांच में भी, तो इनको भी आप लगा सकते हैं। कलर वैरायटी आपको बहुत प्यारी प्यारे मिलने वाले हैं, ज़रूर लेके आइएगा। अब आते हैं हिबिस्कस। हिबिस्कस में भी फ्लावरिंग बहुत अच्छी देने वाले होता है, देसी हिबिस्कस और हाइब्रिड हिबिस्कस, ये कोई भी वैरायटी आप ले लीजिए। इस टाइम आप बहुत अच्छी सी cutting इसकी लगा देंगे और आपको समर में बहुत प्यारे प्यारे फूल, डबल पैटर्न में भी आता है, सिंगल पैटर्न में भी आता है। कलर की वैरायटी आप जानते हैं, इसको भी आसानी से लगा, ज़्यादा हार्ड cutting लीजिए, ज़्यादा बड़ी cutting मत लीजिए, थोड़ा नॉर्मल लीजिए, जैसे पेंसिल की साइज़ की। अब मैं दिखा रही हूँ टिकोमा। ये टिकोमा या बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। कि टिकोमा की कई वैरायटी आती है और ये आपको बड़े बड़े प्लांट्स भी मिलेंगे, आप पॉट में भी लगा सकते हैं। पॉट में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग, इस पर वीडियो मेरे बहुत सारे आप चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पे जाके। अब मैं जो दिखा रही हूँ वो बहुत अच्छा बोगनविलिया। बोगनविलिया भी तो सभी लोग जानते हैं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करती है और पूरे साल फ्लावरिंग है, परमानेंट प्लांट है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाला। तो इसको भी आप cutting के थ्रू लगा सकते हैं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग मिलेगी। कलर वैरायटी आप जो भी लाएँ वो लगा सकते हैं। देखिए सभी को बहुत पसंद होता है बेला। बेला कहिए, मोगरा कहिए, बहुत अच्छी खुशबू के साथ अच्छी फ्लावरिंग करता है। तो इसको भी हम cutting के थ्रू लगाएंगे तो ये आपको बहुत अच्छी फ्लावरिंग के लिए रेडी हो जाएगा और इतनी प्यारी फ्लावरिंग देने वाला है। अब मैं जो जाती हूँ मधुमालती। मधुमालती भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, बेल होती है और इसमें डबल पैट में या सिंगल पैटर्न में बहुत प्यारी अच्छी खुशबू धीमी धीमी आती है, इसको ज़रूर लगाइए। अब आते हैं चंपा। चंपा लगाइए चाहे नाग नाग चंपा लगाइए, ये बहुत अच्छी वैरायटी। इस टाइम आप cutting के थ्रू लगा सकते हैं, बहुत अच्छी फ्लो इसमें स्मेल होती है। अब आते हैं जट्रोफा। जट्रोफा भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है और बहुत प्यारी खुशबू भी आती है हल्की सी, और इसको ज़रूर लगाइए, इसकी वैरायटी बहुत अच्छी है। तो ये मैंने आपको cutting की बता दिए तरीके, आप cutting ज़रूर लगाइए। February का सीज़न बहुत अच्छा होता है सर cutting लगाने की। नॉर्मल cutting लीजिएगा, ज़्यादा हार्ड मत लीजिए, जिससे आपको अच्छे से सर्वाइव कर सके। इसके अकॉर्डिंग कोई भी जानकारी लेना चाहे तो मेरे वीडियो कमेंट्स कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिए।